तो hey guys very much welcome to our brand new latest video of Minecraft. और आज बनाने वाला गाइस हम अपना वर्ल्ड, यानी कि अपना खुद का सर्वाइवल वर्ल्ड, जिसके अंदर हम खुद का क्रिएशन करेंगे, खुद बहुत सारे चीज़ बनाएंगे, अपना काशल बनाएंगे एंड मैनी मोर थिंग, ठीक है। और इस वर्ल्ड का नेम मैंने रख दिया roast gaming 2.0 world. Difficulty रहने देंगे नॉर्मल, सर्वाइवल एंड सारे चीज़ ऐसे रहने देते हैं। और हम लोग वर्ल्ड के बेसिक सेटिंग के साथ स्टार्ट करते हैं वर्ल्ड को और देखते हैं हम लोग कहाँ स्पॉन होते हैं। तो गाइस फाइनली हमने अपना वर्ल्ड बना लिया और यहाँ पे बिल्डिंग ट्रेन हो रहा है। हम तेजी में इसको स्किप करते हैं और सीधा अपने वर्ल्ड के अंदर आते हैं और हम लोग देखते हैं आखिर हम लोग स्पॉन कहाँ पे हुए हैं। तो देख सकते हो कहाँ पे हम लोग स्पॉन हुए हैं। गाइस जगह तो ऐसे काफ़ी अच्छी है, बगल में सैंड है, डर्ट है और सबसे मेन थिंग सीप्स है। भाई सीप्स को सबसे पहले मारो, यहाँ से खाना मिलेगा इनसे और प्लस इनसे वूल मिलेगा। वूल से हम लोग जहाँ तक मैं जानता हूँ बेड बना सकते हैं, 3 वूल और 3 प्लैंक से। अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ तो कॉमेंट्स में बताना। I think 3 would और 3 प्लैंक से हम लोग बना लेते हैं बेड, ठीक है। तो यहाँ पर सीप को मार लिया हमने, पिगी को भी मार लेते हैं क्योंकि खाना भी तो चाहिए ना गाइस। तो गाइस तरस तो इस पर बहुत आ रहा था, लेकिन minecraft गेम ही है यार मार के खाने का, वरना मैं मजबूरी में इसको नहीं मारता, लेकिन मजबूरी है गाइस, समझ सकते हो। चला जा भाई, तू चला जा, चला जा, मत देख भाई, तुझे मरना है। मर गया भाई बेचारा। अब वाइट सीप को मार लेते हैं कि हमको और ज़्यादा वूल मिल जाए। हालांकि हमको 3 I think same category के वूल चाहिए होते हैं ना गाइस बेड बनाने के लिए। I think so 3 same category के वूल चाहिए होते हैं बेड बनाने के लिए। मैं गलत हूँ या सही है मुझे कमेंट्स में बताते रहना गाइस। मुझे एक्चुअली उतना एक्सपीरियंस है नहीं क्योंकि मैं बहुत नया हूँ minecraft में। फिलहाल मैं 1 मंथ या 1.5 मंथ से ही खेल रहा हूँ minecraft. तो गाइज इस वर्ल्ड की एक सबसे बुरी बात है कि यहाँ पे पेड़ मुझे कहीं देखने को नहीं मिल रहा है, मुझे उस साइड भी पेड़ देखने को नहीं मिला है। तो मैं सबसे पहले सोच रहा हूँ डर्ट कुछ कलेक्ट कर लेते हैं ताकि अगर रात को मॉन्स्टर आएंगे तो हम कोई अपना छोटा सा छुपने वाला पहला दिन बेस बना ले कि हमको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। हम पीछे जा करके देख लेते हैं, क्या पता हमें कोई पेड़ मिल जाए या फिर समथिंग मिल जाए जिससे हमारी हेल्प हो सके। सामने काफ़ी सारे कैस मतलब कैटल्स है, जानवर है, ठीक है। यहाँ पर सैंड कुछ माइन कर लेते हैं ताकि हम घर जो बनाए वो क्रिएटिव दिखे और हम साथ साथ में ग्लास बना सके, क्योंकि घर से बाहर देखने के लिए ग्लास एक बेस्ट ऑप्शन रहता है। तो सैंड यहाँ से भी मैं काफ़ी सारे माइन कर लेता हूँ, ज़्यादा माइन नहीं करूँगा, बस लिमिटेड 17 या फिर 21 कुछ ऐसे कर लेते हैं। चलो छोड़ो, इतना ही करते हैं। उसके बाद पीछे देख सकते हो हमने एक सीप को छोड़ दिया। ओ भाई मुझे अपने आंखों में भरोसा नहीं हो रहा, डॉन से कि विलेज मिल चुका है हमको। भाई अभी वर्ल्ड जस्ट बनाया हमने, इतना क्लोज हमारा विलेज कैसे हो सकता है यार? इम्पॉसिबल थिंग हो गई गाइस हमारे साथ, हमारे वर्ल्ड के अंदर हमें विलेज मिल चुका है पहले दिन ही। गाइस सीरियसली मुझे अभी तक अपने आंखों में भरोसा नहीं हो रहा, हमें पहले दिन भाई विलेज मिल चुका है। विलेज भाई बंदे इसको ढूंढने के लिए 10-10 15-15 दिन वर्ल्ड के अंदर लगाते हैं, लेकिन मुझे पहले दिन विलेज मिल चुका है, विलेजर्स मिल चुके हैं। हालांकि मेरे पे अभी कोई सामान नहीं है तो मैं इनसे ट्रेड नहीं कर सकता हूँ, लेकिन हाँ इनके घर से लूटपाट तो जरूर मचा सकता हूँ। और तुम बताना तुम्हें मेरा लक कैसा लगा, तुम 10 में रेटिंग दे सकते हो, 10 में 1 2 3 4 जो भी रेटिंग देना है तुम कॉमेंट्स में दे सकते हो। मैं काफ़ी लकी बंदा हूँ गाइस कि पहले ही विलेज मिल चुका है हमें। हम यहाँ पे डोर तोड़ लेते हैं क्योंकि हमें दूर दूर तक कहीं पेड़ नहीं दिख रहा है, तो हम कोई भी छुपने वाला जगह अगर बनाएंगे तो आगे डोर लगाने के लिए मैंने एक डोर तोड़ लिया, लेकिन I think पेड़ होने चाहिए गाइस, विलेज है तो पेड़ तो होगा।
I think होगा। हालांकि ये काऊ देखो भाई, ये कितना क्यूट लग रहा है ना, बहुत क्यूट है। काउ, काउस मुझे बहुत अच्छे लगते हैं देखने में minecraft के। हालांकि इनका स्ट्रक्चर थोड़ा स्पेयर स्पेयर है, लेकिन क्यूट लगता है। बेड हम यहाँ से एक चोरी कर लेते हैं एक विलेजर का, अच्छा रहेगा गाइस, क्योंकि हमको बेड बनाना नहीं पड़ेगा। हालांकि हमने बहुत सारे वुल्स ले लिए थे, हम खुद के भी बेड बना सकते थे, लेकिन चोरी करने में जो मज़ा है भाई minecraft में, वो और किसी काम में कहाँ है भाई। तो हमने यहाँ पे सिंपली बेड ले लिया था और हमने सोचा कि और एक दो बेड ले लेते, लेकिन फिर मैंने बोला भाई विलेजर कहाँ सोएंगे यार, गरीब इंसान है वो भी लोग, उनको छोड़ देते हैं। तो हमने पूरी जगह पर छानबीन कर लिया, यहाँ पे कहीं भी हमको चेस्ट नहीं देखने को मिला। तो हम कहाँ से सामान ले भाई, ये गरीब विलेज है भाई, ये मुझसे भी गरीब विलेज लग रहा है मुझे, ये लग रहा है मुझे मॉन्स्टर के प्रताड़नाओं का प्रताड़ित है। अब तुम्हें अगर हिंदी नहीं आती तो बता दूँ, मॉन्स्टर के टॉर्चर्स को बहुत सहा है इस विलेज ने। I think monster यहाँ से सब कुछ लेकर के भाग चुका है भाई, क्योंकि इन गरीबों पे कुछ है ही नहीं यार। मैंने यार टॉर्च लिया, देख सकते हो इस घर में भी भाई केमिस्ट्री का टेबल पड़ा हुआ है। मैं इसको केमिस्ट्री टेबल कहता हूँ, उसको कहते हैं क्या मुझे कमेंट्स में तुम बता सकते हो। I think building stand ही कहते हैं ना, हाँ ऊपर लिखा हुआ था, मैंने, मुझे कुछ पता नहीं है, बस मैंने ऊपर देख करके नाम पढ़ दिया है। और यहाँ पे भाई किसी घर में चेस्ट नहीं है। क्या अब आगे वाले घर में हमें चेस्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा भाई? मुझे लग रहा था मेरा लक टेन आउट ऑफ टेन है, यहाँ पे तो टेन आउट ऑफ फाइव भी नहीं निकला भाई मेरा लक। कहीं चेस्ट ही नहीं मिल रहा यार, मुझे लगा चेस्ट मिलेगा, उसके अंदर कुछ सामान मिलेगा यार, मिल जा, अरे मिल जा भाई, कोई तो चेस्ट मिल जा। I think इस घर में होना चाहिए भाई, इस घर में फर्नेस है, लावा भी रख रखा है, आयरन का वहाँ पे कुछ बना भी रखा है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम फर्नेस तोड़ लेते हैं। हमारे पास तोड़ने के लिए कुछ है नहीं तो हम टॉर्च से तोड़ रहे हैं, तो हमको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है यहाँ पे। लेकिन हाँ मैं ट्राई कर रहा हूँ जितना तेज़ हो सके उतना तेज़ तोड़ने का। फर्नेस बहुत धीरे धीरे टूटता है अगर तुम्हारे पे कोई भी तोड़ने का सामान नहीं है तो। I think इस घर में चेस्ट होना चाहिए। और जी हाँ मैं सही था भाई, मैं जो बोल देता हूँ सही है। तबाही, हमें सिल्वर मिल चुका है, हमें सिल्वर के सारे ही आर्मर मिल चुके हैं, सारे तो नहीं लेकिन दो ही मिल गए, बूट एंड पैंट तो वो भी काफ़ी है गाइस। सिल्वर स्वॉर्ड मिल चुका है, सिल्वर पिकेक्स मिल चुका है। तो हम अपना फिलहाल आज रात का बेस तो ईजी बना सकते हैं भाई। हमारे पास बेड भी है, हमारे पास बहुत सारी चीज़ें। और यहाँ से मैं चेस्ट छोड़ूंगा भी नहीं भाई, काफ़ी बंदे होते हैं चेस्ट में से सामान लेके गायब हो जाते हैं। मैं बहुत लोयल हूँ, अगर मैं सामान लूँगा तो मैं चेस्ट भी लेके जाऊँगा कि विलेजर को पता चले हाँ चोरी हुई है तो प्रॉपर चोरी हुई है भाई, सामान नहीं, सामान के साथ सारे थिंग भी। और एक घंटा बजा के देखते हैं भाई, ये घंटे के अलग ही आवाज़ आती है भाई, बहुत बहुत क्यूट सी आवाज़ आती है इसकी। ऐसे फिलहाल तुम मुझे ये बताना कि ये घंटा आखिर काम में क्या आता है भाई, मुझे आज तक पता नहीं चला। मैंने ये घंटा बजाया, सारे विलेजर मेरे पास से भाग गए, लेकिन क्यों भागे, क्या काम आता है ये मुझे नहीं पता। और ये बुशेस मैं उठा लेता हूँ गाइस, क्योंकि ये बुशेस से तुम्हें भी पता है काफ़ी सारे हम वेट बना सकते हैं और बेड से ब्रेड बना करके हम अपनी भूख मिटा सकते हैं। अभी काफ़ी ज़्यादा मैं भूखा हूँ, तो पहले तो मैं यहाँ पे बुशेस तोड़ लेता हूँ, क्योंकि इससे आगे चल के हम वहाँ पर बना सके अपना ईजिली ब्रेड और ब्रेड खा भी सके, ठीक है। बहुत मज़ा आता है बुशेस से ब्रेड बनाने में। और भाई मुझे मिल चुका है, मैं जिस चीज़ को ढूंढ रहा था भाई वो मुझे मिल चुका है। या बिल्ली को नहीं बोल रहा मैं, इस किले को बोल रहा भाई। काफ़ी अच्छा किला है एक भाई, इसके ऊपर से मैं किसी भी विलेजर पे इजी नज़र रख सकता हूँ। अंदर का इंटीरियर तो काफ़ी अच्छा है, ऊपर चल के पहले देख लेता। अब भाई एक तो मुझे minecraft में फिजिक्स समझ नहीं आती है यार, सीढ़ी पे चढ़ रहा है तो वो सीढ़ी पे से फिसल के गिर जाएगा। खैर जैसे भी फिजिक्स हो हम टॉप पे आ चुके हैं और यहाँ से व्यूज़ देख सकते हो गाइस, काफ़ी अच्छा। और काफ़ी अच्छी बात यह है कि सामने पेड़ है गाइस, पेड़ है यानी कि हम यहाँ पे अपनी कैशल बना सकते हैं, यहाँ पे अपनी सारी थिंग्स बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं जाकर के पेड़ को तोड़ना, क्योंकि रात हो गई ना भाई, फिर जॉम्बीज या मॉन्स्टर भी ईजी यहाँ पे स्पॉन होंगे, टॉर्चेस उतने हैं नहीं, यहाँ लाइट उतना है नहीं, तो डेफिनेटली मॉन्स्टर एंड सब कुछ तो आने वाला है। हालांकि मैंने यहाँ पे एक आयरन गोयम देखा है, तो एक आयरन गोयम क्या कर लेता है भाई, वो जब तक मारेगा तब तक तो भाई वहाँ पे मार भी सकते हैं मुझे ना। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे अपना बेस तो बनाना ही होगा, साथ साथ में पहले कुछ वुड माइन करना होगा। आज फिलहाल मैं कहीं पे सो जाता हूँ ताकि आज का रात हम स्किप कर सके, ठीक है। हम I think शाम को भी सो सकते हैं, हाँ मैंने सही बोला, हम शाम को सो सकते हैं। तो फाइनली मैं सो के उठ चुका हूँ और यार बेचारे विलेजर को मैंने उसके घर से निकाल दिया है। यार minecraft के विलेजर होते काफ़ी क्यूट है यार, उनको उनके घर से निकाल दो फिर भी उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कद्दू फ़र्क नहीं पड़ता है भाई। और यहाँ पे हम फिलहाल कुछ वुड माइन कर लेते हैं ताकि हम क्राफ्टिंग टेबल बना सके एंड कुछ वेपन्स बना सके। यार वेपन्स हालांकि हमारे पे कुछ तो है, कुछ तो वेपन्स है, लेकिन कुछ भाई अभी फ़िलहाल बनाने पड़ेंगे। मैं फिलहाल क्राफ्टिंग टेबल हम बना लेते हैं और तुम्हें ज़्यादा डिस्टर्ब ना करते हुए सीधा पार्ट पे ले चलता हूँ जहाँ पे हम अपने बेस को बनाएंगे। तो गाइस फिलहाल हमने क्राफ्टिंग टेबल तो बना ली है बहुत इजी वे में। अब हमको यहाँ पे जो आयरन बचे हैं ना, आयरन से कुछ बनाना है। फिलहाल येलो बेड ये सबको मैं क्यों आके क्यों मतलब सोची क्यों रहा हूँ ये सब बनने वाले हैं। मैं गधा, मुझे लगा तीन वूल अलग अलग भी होंगे तो काम चल जाएगा, लेकिन नहीं भाई मैं गलत है। यहाँ पे मैंने सिंपल आयरन का एक बकेट बना लिया। अब मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे ब्रेड कुछ ले लेते हैं, खाने में काम आ जाएगा भाई, बहुत काम आ जाएगा। और शील्ड भी यहाँ से ले लेंगे, शील्ड भी आगे चल के हमारी काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है, तो शील्ड लेना बहुत इंपॉर्टेंट था। तो मैंने शील्ड ले लिया और फिलहाल अपने कैरेक्टर को देखते हैं गाइस थ्री डी लुक में, आई I mean mean, सामने से देखते हैं, देख सकते हो हमारा कैरेक्टर कैसा लग रहा है भाई, काफ़ी क्यूट लग रहा है हमारा कैरेक्टर। तुम्हें कैसा लग रहा है मेरा कैरेक्टर मुझे थोड़ा कमेंट्स में बताइए। हाथ में स्वॉर्ड, एक हाथ में शील्ड और भाई जूते पैड सब आयरन के, भाई काफ़ी काफ़ी मस्त लग रहा है। लेकिन मैं नहीं खेल पाता हूँ भाई ऐसे थर्ड पर्सन में, तो तो मैं पीपी फिलहाल फिर से कर लेता हूँ क्योंकि मुझे थर्ड पर्सन खेलने बिल्कुल भी नहीं आता है। टू बी सीरियस ऑनेस्ट मुझे खेलने ही नहीं आता थर्ड पर्सन में और मुझे भाई सीखना भी नहीं है, मैं पीपी में ही ठीक हूँ, ठीक है। फिलहाल तेजी में ऊपर चल लेते हैं और अपना बेस पे फिलहाल हम माइन करना स्टार्ट करते हैं, कोई एक बेस ढूंढ के कोबल स्टोन का, ताकि हम अपना किला बनाने की तरफ अग्रसर हो सके, आगे बढ़ सके, ठीक है। तो फिलहाल इन काऊ को मैंने वो करा दिया है, मतलब वो मतलब समझ सकते हो यार क्या बोलूँ मैं यार, दो काऊ मुझे मिले थे पहले, मैंने उनको वो करा दिया था तो उनका मतलब एक क्यूट सा काऊ आ गया, ठीक है। अब मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करने वाला डिटेल में, बस समझ जाओ, तुम तेज हो खुद, बहुत तेज हो तुम लोग। तो गाइज अब फाइनली काफ़ी टाइम हो गया था इस वर्ल्ड में, तो मैंने सोचा कुछ माइन करते हैं। तभी हमें कोबल स्टोन दिख जाते हैं नीचे तो, और मैं समझ गया था कि अंदर हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे अमाउंट में कोबल स्टोन मिलने वाले हैं। तो मैं अंदर सीधा डिग करने जाता हूँ और आयरन की पिकेक्स होती है मेरे पे, और मेरे पे अभी तक कोई भी स्टोन नहीं मिला था मुझे, तो मैंने स्टोन की पिकेक्स बनाई दी थी। तो फिर मैं डिसाइड करता हूँ कि आयरन की पिकेक्स से फिलहाल हम कोबल स्टोन माइन करेंगे, और जब माइन करने के बाद हमको और आयरन मिल जाएगा तब हम फिर से आयरन की पिकेक्स बना लेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हम आयरन की पिकेक्स से इसको बहुत ज़्यादा माइन करेंगे और काफ़ी सारे कोबल स्टोन ले लेंगे, फिलहाल हमको कोई दिक्कत नहीं। और इसको हम फिलहाल अपना सीक्रेट बेस बनाएंगे। सीक्रेट क्या यार, अकेला मेरा ही वर्ल्ड है, तो मैं मतलब इसको अपना बेस बना लेता हूँ कि इसके अंदर मैं बहुत ईजी वे में, बहुत ही ईजी वे में अपने बेस के अंदर सो पाऊँ, रात को यहाँ पर आकर के छुप पाऊँ और अपने किले की काम बहुत ईजिली कर पाऊँ और यहाँ पे सारे एसेंशियल चीज़ मैं अपना चेस्ट बना बना करके रख पाऊँ। तो इसके लिए मुझे एक बेस बनाना भी था, तो मैं यहाँ पे फिलहाल पूरा बढ़िया सा बेस बना लेता हूँ। और बेस बनाने के बाद मैं तुमको वीडियो स्किप करके सीधा दिखाता हूँ, क्योंकि इतना लंबा माइनिंग अगर तुम देखोगे तुम्हारा दिमाग खराब हो जाएगा। लेकिन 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 वेट अ सेकंड, मैंने क्या देखा भाई, अभी मैंने क्या देखा, क्यूट सा हॉर्स भाई। भाई ये खाता क्या है? मैं मैं यही क्वेश्चन तुमसे पूछने वाला था। एक्चुअली जब मैं शूट कर रहा था ना, मैंने इसको काफ़ी चीज़ खिला करके देखा, मुझे बस एक चीज़ पता चला, हॉर्स कैरेट खाते हैं, लेकिन कैरेट के अलावा ये कुछ खाते हैं कि नहीं, और कैरेट खाते भी है कि नहीं मैं गलत जानता हूँ, मुझे कुछ नहीं पता। मैंने इसको दूध पिलाने का ट्राई किया, मैंने इसको चिकन्स खिलाने का ट्राई किया, सीड वेट कुछ नहीं खा रहा है भाई ये ये खाता क्या है। और हमें साथ साथ एक वाइट हॉर्स भी देखने को मिला। मैं तो चाह रहा था भाई अगर ये कुछ खा रहा होता ना तो मैं इसको कुछ खिला करके अपना मतलब वो बना लेता, अरे वो क्या कहते हैं, हाँ हाँ पेट। भाई मैं इसको पेट बना देता क्योंकि काफ़ी क्यूट दिख रहा है ये। मैंने ट्राई भी किया इसको ट्रैप करने का सैंड में, लेकिन मैं गधा जानता तो नहीं हूँ minecraft कैसे वर्क करता है। मैंने सोचा अब चलो ये ट्रैप हो गया, अब यही रहेगा, लेकिन बंदे के पास तो अलग आईक्यू था। ये देखो ये ऊपर सीधा उछला और ये चला गया, और मैं गधा इसी तरह इसको देखते रह गया। मुझे ट्रैप करना तो, तो एटलीस्ट यहाँ पे दो दो ब्लॉक्स तो लगाने थे, लेकिन मुझे पास मेरे पे इतना दिमाग ही नहीं है भाई minecraft में कि क्या करना है कैसे करना है। तो गाइस काफ़ी अच्छे खासे अमाउंट में हमने माइन कर लिया था और हमारी पिकेक्स की हेल्थ भी काफ़ी कम हो गई थी, लेकिन पिकेक्स टूटने का नाम नहीं ले रहा था भाई। सीरियसली आयरन पिकेक्स का हेल्थ भाई नेक्स्ट लेवल होता है। यहाँ पे मैंने काफ़ी ज़्यादा माइन किया है सीरियसली, तुमको बस यही गड्ढे के अंदर माइन दिख रहा होगा, लेकिन मैंने उधर भी काफ़ी माइन किया है, लेकिन भाई पिकेक्स टूटने का नाम नहीं ले रहा था। हालांकि जब हमने अब अब फर्दर माइन किया तो फर्दर माइन करने के बाद ये पिकेक्स ईजी टूट गया, लेकिन फिलहाल भाई ये टूटने का नाम नहीं ले रहा था। काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा मेहनत करवाई है इसने मुझे भाई, टूट नहीं रहा था ये थिंग। और यहाँ पे मैं सैंड लगा देता हूँ क्योंकि मुझे अंदर जाकर डोर लगाना था, और सैंड और कोबल स्टोन की जोड़ी काफ़ी अच्छी लग रही थी और सैंड थोड़ा चमकदार भी लग रहा था, तो मैंने सोचा सैंड लगाता हूँ और इस गड्ढे में मैं टॉर्च लगा देता हूँ ताकि थोड़ा अंदर लाइट रहे भाई। और यहाँ पे हम सिंपली ओके डोर लगा देते हैं ताकि हमारा नॉर्मल जो परमानेंट बेस नहीं है, ये नॉर्मल बेस है, वो तैयार हो जाए। और इसके अंदर हम अपना माइन का वो बनाएंगे, मतलब जहाँ पे हम माइनिंग कर सके। भाई यहाँ पे एक कोबल स्टोन स्टार्टिंग में ही टूट गया था, तो मैं यहाँ पे अगेन से भर देता हूँ, ठीक है। अब भाई इजी मैं ऊपर जंप तो कर सकता हूँ, ऊपर ब्लैक शिप भी है भाई, लेकिन मैं अभी उसको मारूंगा नहीं। फिलहाल देख सकते हो गाइस हमारे बेस को हम बाहर से भी कुछ डेकोरेट कर लेते हैं, सुंदर दिखेगा भाई, बेस सुंदर दिखना चाहिए, सुंदर दिखना मैटर करता है भाई। देख सकते हो बाहर से देखने में अब थोड़ा थोड़ा अच्छा लुक दे रहा है भाई, थोड़ा तो अच्छा लुक दे रहा है। सामने हमारा टावर है जिस पे हम चढ़ के पूरे विलेज को देख सकते हैं, और यहाँ पे बेस। और मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे एक गड्ढे करके टॉर्च लगा देता हूँ गाइस, काफ़ी अच्छा लगेगा लुक। हाँ फिलहाल यहाँ पे लाइटनिंग लाइटनिंग हो गई कि रात को भी यार चमकेगा तो ज़ॉम्बी ज़्यादा नहीं आएंगे गेट के पास, ठीक है। ज़्यादा ज़ॉम्बीज आ जाएंगे गेट के पास तो बाहर निकलने में भी वो इशू क्रिएट कर देते हैं, तो मैं इसलिए ऐसा कर लेता हूँ।
और अब गाइस होती है सबसे मेन कंफ्यूजन। अब मैं कंफ्यूजन में अपना बेड कहाँ रखूँ, क्राफ्टिंग टेबल कहाँ रखूँ, सब कुछ कहाँ रखूँ, लेकिन लास्ट में मेरा कंफ्यूजन सॉल्व हो जाता है। मैंने डिसाइड किया कि टॉर्च के बगल में बेड रखता हूँ कि चमकदार रहेगा, बेड के तरफ अच्छा लगेगा देखने में। और यहाँ पे फर्नेस रख दिया था, बीच में मैंने गलती से सैंड रख दिया था, ठीक है, लेकिन बाद में मैंने डिसाइड किया भाई सैंड और क्राफ्टिंग टेबल इस तरह रखेंगे अच्छा नहीं लगेगा, तो सैंड को तोड़ दिया मैंने। यहाँ पे क्राफ्टिंग टेबल हम सिंपली रख लेते हैं और बगल में भाई अपना चेस्ट रख लेंगे जिसके अंदर अपना इंपॉर्टेंट सामान रख लेंगे। और फिलहाल आज के एपिसोड में यही था गाइस। तुम्हें अगर आज की वर्ल्ड हमारी क्रिएशन अच्छी लगी और आज से अगर तुम्हें वर्ल्ड की वीडियो देखने में मजा आ रहा हो प्लीज़ कमेंट में बताना। और तुम्हें वीडियो चाहिए आगे नहीं चाहिए, क्या मैं ये वर्ल्ड सीरीज बंद कर दूँ, कंटिन्यू रखूँ, ये तुम्हारे व्यूज़ पे डिपेंड करता है, ये तुम्हारे लाइक शेयर एंड सपोर्ट पे डिपेंड करता है। तो पूरा पूरा सपोर्ट करना गाइस, क्योंकि अगर तुम अगर इस वर्ल्ड के सीरीज को कंटिन्यू करवाना चाहते हो तो मैं डेफिनेटली तुमको techno gamerz जैसा वर्ल्ड बना करके दिखाऊंगा। आई I mean mean, उनसे भी अच्छा बनाने का ट्राई करूंगा। हालांकि वो बहुत अच्छे प्लेयर है तो मुझे उनसे कंपैरिजन नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर, वो छोटे मोटे अच्छे प्लेयर नहीं गाइस, काफ़ी ज़्यादा बेटर प्लेयर है। लेकिन एक टाइम पे techno gamerz की भी फर्स्ट वर्ल्ड की वीडियो देखी है मैंने कल, उन्होंने भी काफ़ी मतलब एक नॉर्मल प्लेयर से स्टार्ट किया था, काफ़ी वो छोटे प्लेयर था। भाई बाहर क्रीपर आ गया है, मैं सीधा जाकर के यहाँ पे बेड पे सो जाता हूँ। आज की वीडियो में इतना ही था गाइस। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक करना।